तो जितनी भी रासायनिक अभिक्रियाओं को हमने आ, समझा, इसमें से बहुत सारी रासायनिक अभिक्रियाओं को हम उनके सूत्र के रूप में लिखने के बाद भी समझ सकते हैं कि कैसे इनके जो भी अभिकारक है जिनके बीच में क्रिया होती है, इन अभिकारकों का सूत्र क्या है, कैसे उनके मध्य क्रिया होती है और क्रिया होने के बाद नया जो बनता है पदार्थ उसे हम उत्पाद कहते हैं, तो वो नया बना पदार्थ उसका सूत्र क्या होता है। और इन सबको मिला करके इन सबको लिखने का या सरल तरीके से इन्हें प्रस्तुत करने का जो एक ढंग है वही हम रासायनिक समीकरण के रूप में पढ़ेंगे। तो रासायनिक समीकरण जो शब्द है, यह रासायनिक समीकरण शब्द की उत्पत्ति इसलिए ही हुई कि कैसे रासायनिक अभिक्रियाओं को प्रदर्शित किया जाए सूत्र के माध्यम से और कैसे इसे सरल ढंग से हम समझें कि किनके बीच में क्रिया हो रही है और क्या बन रहा है। तो जहाँ पर भी रासायनिक अभिक्रिया हो रही है, इन सभी रासायनिक अभिक्रियाओं को एक रासायनिक समीकरण के रूप में हम व्यक्त कर सकते हैं। यह रासायनिक समीकरण बहुत सारी सूचनाएं देता है कि किनके बीच में क्रिया हुई, जिनके बीच में क्रिया हुई है उन्हें हम क्या कहते हैं, जो बना है नया उसे हम क्या कहते हैं, या इस अभिक्रिया के दौरान किन-किन पदार्थों की उपस्थिति में अभिक्रिया हो रही है, इस अभिक्रिया के दौरान क्या-क्या परिवर्तन हो रहा है, इन सब चीज़ों को हम एक समीकरण के माध्यम से बहुत ही सरल ढंग से प्रस्तुत कर सकते हैं, जिससे यह रासायनिक अभिक्रिया को समझना बहुत ही आसान हो जाता है। हम एक ही लाइन में पूरे बड़े से रासायनिक अभिक्रिया को लिख सकते हैं सरल ढंग से किसी भी रासायनिक समीकरण में। तो जैसा कि हमने एक क्रियाकलाप में मैग्नीशियम रिबन के जलने को समझा, तो जब कभी भी मैग्नीशियम रिबन जलता है तो वास्तव में यह वायु की उपस्थिति में जलता है, वायु यानी उसमें ऑक्सीजन होती है। तो मैग्नीशियम को हमने यहाँ पे लिखा Mg प्लस ऑक्सीजन यानी O2, तो मैग्नीशियम ऑक्साइड बना MgO। मैग्नीशियम ऑक्साइड का जो सूत्र है वह MgO होता है, तो Mg plus O2 is equal to MgO बना। तो यहाँ पर हमने देखा कि मैग्नीशियम और ऑक्सीजन आपस में क्रिया कर रहे हैं, तो मैग्नीशियम और ऑक्सीजन जो है वो अभिकारक है और इनकी क्रिया से जो नया बना मैग्नीशियम ऑक्साइड वह उत्पाद है, उसे हम कहते हैं कि यह उत्पाद के रूप में प्राप्त हुआ है। तो यहाँ हमने देखा कि तीर का निशान बीच में लगा रहे हैं और जिनके बीच में क्रिया हो रही है वहाँ हमने धन का चिन्ह लगाया और हो सकता है कि किसी अभिक्रिया में दो या दो से अधिक पदार्थ बने। किसी रासायनिक अभिक्रिया में आवश्यक नहीं है कि अभिकारक एक ही होगा या उत्पाद एक ही होगा। अभिकारक भी एक से ज़्यादा हो सकते हैं और उत्पाद भी एक से ज़्यादा हो सकते हैं। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जो तीर का निशान लगा जाता है उसमें बाईं ओर और दाईं ओर जो तत्व या जिन तत्वों से वह यौगिक बना है वहाँ पर तत्वों की संख्या को भी मिलाई जाती है। तो दोनों ओर जो संख्या है तत्वों की वह बराबर होनी चाहिए, तभी वह एक संतुलित रासायनिक समीकरण माना जाएगा। तो जब कभी भी हमने जैसे मैग्नीशियम और ऑक्सीजन की क्रिया से मैग्नीशियम ऑक्साइड बना, लेकिन हम यहाँ पर देख रहे हैं कि मैग्नीशियम एक है और ऑक्सीजन को हमने O2 के रूप में लिखा तो ऑक्सीजन के दो परमाणु हैं। अब इनकी क्रिया से जो नया यौगिक बना जिसे हम मैग्नीशियम ऑक्साइड यानी कि MgO के रूप में लिख रहे हैं, तो यहाँ पर एक ही ऑक्सीजन प्रयोग में लाया जा रहा है और इस तरफ ऑक्सीजन की संख्या दो है। तो इसलिए इस समीकरण को संतुलित करेंगे और मैग्नीशियम के सामने हम दो से गुणा करते हैं और मैग्नीशियम ऑक्साइड के सामने भी हम दो से गुणा करते हैं। तो ऐसी स्थिति में मैग्नीशियम के दो परमाणु, ऑक्सीजन के दो परमाणु और इनसे दो अणु जो है मैग्नीशियम ऑक्साइड के बनते हैं। तो ऐसी स्थिति में यह एक संतुलित रासायनिक समीकरण होगा, क्योंकि यहाँ मैग्नीशियम के परमाणु की संख्या और मैग्नीशियम ऑक्साइड में मैग्नीशियम के परमाणुओं की संख्या दोनों ही बराबर है। इसी तरह से अभिकारक की तरफ जो ऑक्सीजन लिखा हुआ है, ऑक्सीजन के परमाणु की संख्या दो है और मैग्नीशियम ऑक्साइड में भी जो ऑक्सीजन की संख्या है वह दो है। तो पदार्थ की जो अविनाशिता का नियम है उसके अनुसार भी ये माना जाता है कि किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में पदार्थ को न तो उत्पन्न किया जा सकता है और न ही नष्ट किया जा सकता है। अर्थात पूरे अभिक्रिया के दौरान जो परमाणु हैं वे न तो बनते हैं और न ही नष्ट होते हैं। तो किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में जो अभिकारकों का कुल द्रव्यमान है उत्पादों के कुल द्रव्यमान के बराबर होता है, या हम कह सकते हैं कि अभिक्रिया के पहले यानी रासायनिक अभिक्रिया के पहले और बाद में जो प्रत्येक तत्व के परमाणुओं की संख्या है वह समान होती है और इसीलिए हम और यदि समान नहीं होती है तो इसलिए हमें उसे संतुलित करना आवश्यक होता है। यदि कभी ऐसे अभिक्रिया हम देखते हैं जहाँ पर अभिकारकों में उपस्थित जो भी यौगिक है उनके तत्वों के परमाणुओं की संख्या और उत्पाद बनने के बाद जो यौगिक है उसमें उन तत्वों के परमाणुओं की संख्या में यदि अंतर दिखाई देता है तो ऐसे रासायनिक जो समीकरण है उन्हें हमें संतुलित करना बहुत ही आवश्यक होता है।
तो रासायनिक समीकरण को संतुलित कैसे किया जाता है, कुछ सरल उदाहरण के माध्यम से हम यहाँ पे समझेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं कि हाइड्रोजन और ऑक्सीजन की क्रिया से क्या बनता है। हम सभी जानते हैं कि हाइड्रोजन का दो भाग और ऑक्सीजन का एक भाग मिलकर जल का एक अणु बनता है। तो H2 plus O2 is equal to H2O। तो H2 और O2 अभिकारक है, इनकी क्रिया से जल बना, H2O बना। तीर के निशान के बाद हमने लिखा H2O, तो H2O यहाँ पर उत्पाद है और H2O2 जो है वो अभिकारक है। तो इसे जब हम समीकरण को संतुलित करते हैं तो हाइड्रोजन के दो परमाणु हैं, ऑक्सीजन के दो परमाणु हैं और बनने के बाद जल जो है उसमें हाइड्रोजन के दो परमाणु और ऑक्सीजन का एक परमाणु है। तो ऐसी स्थिति में इसे कैसे संतुलित किया जाए? तो सबसे पहले हम बाईं ओर उपस्थित अभिकारकों के परमाणुओं की संख्या लिखेंगे और एक कॉलम हम बनाएंगे जहाँ पे हम उत्पाद के परमाणुओं की संख्या को, जो कि दाईं ओर है, वो लिखेंगे। फिर उसके बाद हम ये चेक करेंगे कि वास्तव में अभिकारकों में कौन-कौन से तत्व हैं और उसमें परमाणुओं की संख्या कितनी है। दूसरी ओर भी हम यही चेक करेंगे कि उत्पाद बनने के बाद उस यौगिक में कौन-कौन से तत्व हैं और उनमें परमाणुओं की संख्या कितनी है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि हाइड्रोजन है और ऑक्सीजन है और अभिकारक की ओर हाइड्रोजन भी दो है, ऑक्सीजन भी दो है, जबकि उत्पाद की तरफ हम देख रहे हैं कि हाइड्रोजन की संख्या दो है और ऑक्सीजन की संख्या एक है। तो अब चूंकि यहाँ पर दोनों ओर हम देख रहे हैं कि अलग-अलग संख्या दिखाई दे रही है, तो इस तरफ जो ऑक्सीजन परमाणु की तरफ हम देख रहे हैं कि ऑक्सीजन परमाणु जो है वो एक है, तो वहाँ पर हम दो से गुणा कर देते हैं। तो जब ऑक्सीजन, अ, की तरफ हम, जब उत्पाद में ऑक्सीजन में हम दो से गुणा करते हैं तो ऑक्सीजन के परमाणुओं की संख्या यहाँ पर हो गई दो, एच टू ओ बना और वहाँ पर हमने दो से गुणा कर दिया। तो जब एच टू ओ का एक अणु है और उसमें सामने हम दो से गुणा कर देते हैं तो ऐसी स्थिति में जो हाइड्रोजन है उसकी संख्या भी हो गई चार और जो ऑक्सीजन है उसकी संख्या हो गई दो। तो ऐसी स्थिति में जल में हाइड्रोजन की संख्या हो गई संतुलित करने के बाद, यानी दो से गुणा करने के बाद उत्पाद की तरफ हाइड्रोजन की संख्या हो गई चार और ऑक्सीजन की संख्या हो गई दो। अब समस्या ये आ गई कि अभिकारकों की तरफ अभी भी ऑक्सीजन दो है और हाइड्रोजन दो है। तो अब हम क्या करेंगे, जो हाइड्रोजन है वहाँ पर हम देखेंगे दो से गुणा करके, तो दो पहले से है और दो से गुणा करते हैं तो हाइड्रोजन की संख्या हो गई चार। तो ऐसी स्थिति में हाइड्रोजन अभिकारक की तरफ भी चार और उत्पाद की तरफ भी चार और ऑक्सीजन अभिकारक की तरफ दो है और उत्पाद की तरफ भी दो है। तो इस तरह से संतुलित करने के बाद जो समीकरण हमें प्राप्त हुआ वह समीकरण इस तरह से दिखाई देता है। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि हाइड्रोजन और ऑक्सीजन जब आपस में क्रिया करते हैं तो H2 plus O two is equal to H two O हमने सबसे पहले लिखा था, जिसमें असंतुलित समीकरण देखने को मिला। संतुलित करने के बाद यह समीकरण परिवर्तित हुआ two H two plus O two is equal to two H two O. तो यहाँ पर जल के दो अणु प्राप्त हुए और जब हम जल के दो अणु लिखते हैं तो ऐसी स्थिति में हाइड्रोजन के चार परमाणु और ऑक्सीजन का दो परमाणु दिखाई देता है। तो इस तरह से एक बहुत ही सरल रासायनिक समीकरण को हमने समझा। ऐसे ही कई उदाहरण और हम समझने का प्रयास करेंगे। अब हम नाइट्रोजन और हाइड्रोजन की क्रिया से जो उत्पाद बनता है और उसे कैसे संतुलित करते हैं इसे समझेंगे। तो नाइट्रोजन और हाइड्रोजन जब आपस में क्रिया करते हैं तो NH3 यानी अमोनिया बनता है। अमोनिया के बनते समय नाइट्रोजन अणु के रूप में लिया गया, जिसे हम N2 लिखते हैं, N2 plus H2 is equal to बना NH3। तो यहाँ भी हम देख रहे हैं कि अभिकारक की तरफ यदि हम इसे भी सारणीबद्ध करेंगे और अभिकारकों में नाइट्रोजन के परमाणु की संख्या देखेंगे तो वह दो है और उत्पाद की तरफ नाइट्रोजन के परमाणु की संख्या एक है। दूसरी ओर हम हाइड्रोजन के लिए देखते हैं कि अभिकारकों की तरफ हाइड्रोजन के परमाणुओं की संख्या दो है, जबकि उत्पाद की तरफ हाइड्रोजन परमाणुओं की संख्या तीन है। तो ऐसी स्थिति में अब क्या करें, क्योंकि दाईं ओर हम देख रहे हैं कि विषम संख्या है, यानी एक और तीन, नाइट्रोजन के परमाणु की संख्या एक और हाइड्रोजन के परमाणुओं की संख्या तीन। अब इसे बराबर करने के लिए यहाँ पर हम जो नाइट्रोजन में परमाणुओं की संख्या दो है और दाईं ओर नाइट्रोजन के परमाणु की संख्या एक है, तो सबसे पहले हम दाहिने तरफ जो नाइट्रोजन के परमाणु की संख्या एक है वहाँ पर दो से गुणा करते हैं। तो जब हम एन एच थ्री के सामने दो लिखते हैं, इसका अर्थ ये है कि नाइट्रोजन के परमाणु की संख्या हो गई दो, क्योंकि नाइट्रोजन के परमाणुओं की संख्या अमोनिया में एक है, तो एक गुणा दो करेंगे तो नाइट्रोजन के परमाणु की संख्या हो गई दो, और अमोनिया में जो हाइड्रोजन है वह तीन है। जब अमोनिया के सामने हम दो से गुणा करते हैं, टू एन एच थ्री लिखते हैं, तो टू इंटू थ्री हो जाएगा, यानी कि हाइड्रोजन के परमाणुओं की संख्या अब हो गई छः। अब जो इस सारणी में हमने परिवर्तन देखा वो इस तरीके का होगा कि अभिकारकों की तरफ नाइट्रोजन दो है, हाइड्रोजन भी दो है। उत्पाद की तरफ जो अमोनिया बना है उसमें जब हम दो से गुणा करते हैं तो नाइट्रोजन की संख्या तो दो हो गई, हाइड्रोजन की संख्या जो है वो हो गई छः।
अब इसे कैसे बैलेंस करेंगे? तो अब हम बाईं ओर आते हैं, यानी अभिकारक की तरफ आते हैं, क्योंकि उत्पाद की तरफ अब हाइड्रोजन की संख्या हो गई है छः। तो अब हम क्या करते हैं कि इधर हाइड्रोजन की तरफ छः करने के लिए हम हाइड्रोजन के सामने तीन लिखते हैं। तो इस तरह से तीन गुणा दो यानी हाइड्रोजन के परमाणुओं की संख्या भी अब हो गई छः। नाइट्रोजन के परमाणुओं की संख्या अभिकारक में दो है और उत्पाद की तरफ भी दो है, तो इसमें कोई और परिवर्तन नहीं करेंगे। चूंकि उत्पाद की तरफ हाइड्रोजन के परमाणुओं की संख्या छः हो गई थी, तो अभिकारक की तरफ भी हमने हाइड्रोजन के परमाणुओं के संख्या को बराबर करने के लिए H2 के सामने तीन लिखा। तो इस तरह से तीन गुणा दो यानी कि छः परमाणु इधर किसके दिखाई दे रहे हैं, छह परमाणु यहाँ पर हाइड्रोजन के हो गए अभिकारक की तरफ, और उत्पाद की तरफ भी छह परमाणु अमोनिया में हमें हाइड्रोजन के दिखाई दे रहे हैं। तो इस तरह से एक जो समीकरण आया इसे हम संतुलित समीकरण के रूप में व्यक्त करेंगे। तो जब अमोनिया बनने को एक संतुलित समीकरण के रूप में व्यक्त करते हैं तो यहाँ पर यह इस रूप में लिखा जाएगा N two plus three H two is equal to two N H three. तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि नाइट्रोजन का एक अणु, हाइड्रोजन के तीन अणु आपस में क्रिया करते हैं तो अमोनिया का दो अणु बनता है। तो यहाँ पर हमने देखा कि रासायनिक समीकरण को जब हम इस तरीके से आंशिक रूप से संतुलित करते हुए पूर्ण रूप से संतुलित करने का प्रयास करते हैं तो दोनों ही तरफ जो भी यौगिक प्रयोग में लाए जा रहे हैं, जो भी अणु होते हैं, उनके परमाणुओं की संख्या को पहले बराबर करना होता है। जब परमाणु की संख्या उस तत्व की बराबर हो जाती है तब यह एक संतुलित समीकरण कहलाता है। तो संतुलित समीकरण में हम देख रहे हैं कि तत्वों के परमाणुओं की संख्या अभिकारकों की ओर एवं उत्पाद की ओर बराबर होना चाहिए। तो इस तरीके की जो विधि है जिसमें हमने कुछ कार्य अनुमान से किया और सबसे छोटी पूर्णांक संख्या के रूप में हमने इसे संतुलित किया, तो इसे हम कह सकते हैं कि यह एक अनुमान विधि है और आवश्यकता अनुसार उसके गुणांक का उपयोग करते हुए हमने समीकरण को संतुलित किया। तो यह अनुमान विधि जो है इसमें हम प्रयास करते हैं कि सबसे छोटे-छोटे पूर्णांक को लेकर हम समीकरण को संतुलित करने का प्रयास करें। सबसे पहले हम छोटे से छोटे संख्या को लेकर पहले इस समीकरण को संतुलित करने का प्रयास करेंगे। जैसे जैसे समीकरण संतुलित करना यदि मुश्किल होता है, यानी हम यदि छोटे पूर्णांक संख्या से उसे संतुलित नहीं कर पाते हैं, तभी हम उच्च संख्या की ओर प्रवेश करते हैं। उसके पहले तक हम अनुमान विधि में छोटे-छोटे पूर्णांक संख्या के माध्यम से ही समीकरण को संतुलित करेंगे। अब हम कुछ अन्य रासायनिक समीकरणों को कैसे अनुमान विधि से संतुलित कर सकते हैं उसे भी समझेंगे।
तो यहाँ पर हम देख रहे हैं हाइड्रोजन और क्लोरीन की जब क्रिया हुई तो बनता है हाइड्रोजन क्लोराइड। तो हाइड्रोजन को जब कभी भी हम लिखते हैं तो H2 के रूप में लिखा जाएगा, यानी द्विपरमाणुक अणु के रूप में लिखा जाएगा। इसी तरह से क्लोरीन को भी हम Cl2 के रूप में लिखेंगे, यानी यह भी द्विपरमाणुक अणु के रूप में लिखा जाएगा। इनकी क्रिया से यदि HCl बनता है, हाइड्रोजन क्लोराइड बनता है, तो उसे हम HCl ही लिखेंगे। बाद में हम ये देखते हैं कि इस तरफ यानी जो अभिकारक है यहाँ पर हाइड्रोजन परमाणु की संख्या दो है, क्लोरीन में परमाणुओं की संख्या भी दो है, और दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि उत्पाद बना तो वहाँ पर हाइड्रोजन क्लोराइड में HCl लिखते हैं तो उसके सामने हम दो से गुणा करेंगे तो हाइड्रोजन परमाणु की संख्या हो गई दो और क्लोरीन परमाणु की संख्या भी हो गई दो। तो इस तरह से टू एच सी एल बनता है और यहाँ पर H two plus C L two इससे बना टू एच सी एल। तो हाइड्रोजन और क्लोरीन आपस में क्रिया करके टू एच सी एल यानी हाइड्रोजन क्लोराइड के दो अणु का निर्माण करते हैं। तो ये तो बहुत ही सरल एक रासायनिक समीकरण है जिसे हमने संतुलित किया। इसके बाद हम एक और उदाहरण देखेंगे कि सोडियम हाइड्रोक्साइड और सल्फ्यूरिक अम्ल की क्रिया से सोडियम सल्फेट और जल बना। तो सबसे पहले हम इसे ऐसे ही इसे लिखते हैं, सोडियम हाइड्रोक्साइड प्लस सल्फ्यूरिक अम्ल, इससे बनता है सोडियम सल्फेट प्लस पानी या जल। इसके बाद हम इसके सूत्र को लिखेंगे। सभी जो अभिकारक है, जितने भी अभिकारक है, उनके जो भी यौगिक है उनके सूत्र को हमने लिखा। सोडियम हाइड्रोक्साइड यानी NaOH plus sulphuric अम्ल यानी H2SO4 is equal to sodium sulphate बना, यानी इसका सूत्र हम लिखेंगे Na2SO4 plus H2O। अब दोनों तरफ हम देखेंगे कि दोनों तरफ परमाणुओं की संख्या कितनी कितनी है प्रत्येक यौगिक की। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि NaOH में सोडियम परमाणु की संख्या एक है, ऑक्सीजन एक, हाइड्रोजन एक, और जब सल्फ्यूरिक अम्ल से क्रिया हो रही है तो H2SO4 यानी हाइड्रोजन की संख्या दो है, सल्फर एक है और ऑक्सीजन चार है। दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि बना यहाँ पर सोडियम सल्फेट। तो सोडियम सल्फेट को हमने Na2SO4 के रूप में लिखा, जहाँ सोडियम परमाणु की संख्या दो है, और इधर हम देख रहे हैं कि सोडियम परमाणु की संख्या एक है, और इस तरफ हम देख रहे हैं सोडियम परमाणु की संख्या दो है। तो यहाँ पर हम सामने दो से गुणा करते हैं तो टू NaOH करेंगे, तब ये दूसरी तरफ Na के साथ संतुलित होगा। तो यहाँ पर हम टू NaOH करेंगे तो टू NaOH करने पर सोडियम परमाणु की संख्या अभिकारक में दो हो गई, ऑक्सीजन परमाणु की संख्या भी दो हो गई, और दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि जो हाइड्रोजन परमाणु की संख्या है वो अभी यहाँ पर दो हो गई। लेकिन जो सल्फ्यूरिक अम्ल है वहाँ H2SO4 हमने देखा, तो H2SO4 यानी यहाँ पर दो है और S एक है और ऑक्सीजन चार है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं हाइड्रोजन परमाणु की संख्या यदि पूरे अभिकारक में देखें तो NaOH में भी अब दो हाइड्रोजन है और H2SO4 में भी हम देख रहे हैं कि दो हाइड्रोजन है, तो यानी कुल हाइड्रोजन परमाणु की संख्या अभिकारकों की ओर चार है। दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि जल बना, उस जल में हाइड्रोजन परमाणु की संख्या अभी दो है। तो जब H2O लिखेंगे तो उसके सामने हम दो से गुणा कर देंगे। तो जब दो से गुणा करते हैं तो H2O के सामने दो लिखने पर H2O में हाइड्रोजन परमाणु की संख्या चार हो गई और ऑक्सीजन परमाणु की संख्या दो हो गई। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि हाइड्रोजन परमाणु की संख्या अभिकारक की तरफ भी चार और उत्पाद की तरफ भी चार। वहीं दूसरी ओर हम देख रहे हैं सल्फर परमाणु, सल्फ्यूरिक अम्ल में सल्फर के एक परमाणु दिखाई दे रहे हैं। दूसरी ओर भी जो सोडियम सल्फेट बना वहाँ पर सल्फर का एक परमाणु है। यहाँ Na2SO4 है तो Na2SO4 में ऑक्सीजन के चार परमाणु हैं। और यहाँ इस तरफ भी हम देख रहे हैं जो यहाँ पर सोडियम हाइड्रोक्साइड है उसमें ऑक्सीजन परमाणु की संख्या जो है वो दो हो गई संतुलित करने के बाद, दो लिखने, दो से गुणा करने के बाद। और H2SO4 में हम देख रहे हैं ऑक्सीजन के चार परमाणु हैं। तो पूरे अभिकारक में अगर ऑक्सीजन परमाणु को गिना जाए तो NaOH में दो ऑक्सीजन और H2SO4 में चार ऑक्सीजन, तो इस तरह से टोटल ऑक्सीजन की संख्या छः हो गई। दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि जो Na2SO4 बना उसमें ऑक्सीजन के चार परमाणु और हमने जल के अणु के सामने दो से गुणा किया तो वहाँ पर जो ऑक्सीजन है वह भी दो हो गया। तो इसमें से चार यानी Na2SO4 के चार ऑक्सीजन और जल के दो ऑक्सीजन, तो यहाँ दोनों को जब हम जोड़ते हैं तो कुल ऑक्सीजन परमाणु जो है वो यहाँ पर छः हो गया उत्पाद की तरफ। तो अब जब इसका बैलेंस यानी संतुलित समीकरण लिखेंगे, सोडियम हाइड्रोक्साइड प्लस सल्फ्यूरिक अम्ल से बनता है सोडियम सल्फेट और जल, तो इसके रासायनिक समीकरण को जब हम लिखते हैं तो सोडियम हाइड्रोक्साइड यानी NaOH के सामने हम दो लिखेंगे, यानी two NaOH plus H2SO4 is equal to Na2SO4 plus two H two O. तो दोनों तरफ संतुलित करने के बाद हम देखते हैं कि सोडियम, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, सल्फर इसके परमाणुओं की संख्या अभिकारक की तरफ और सोडियम, हाइड्रोजन, सल्फर और ऑक्सीजन परमाणुओं की संख्या उत्पाद की तरफ, दोनों ही संख्या जो है वो संतुलित दिखाई देती है। तो इस तरह से इस रासायनिक समीकरण को हमने समझा। कुछ रासायनिक समीकरण जिनके सूत्र दिए हों और उन्हें संतुलित करना हो तो उसे हम कैसे संतुलित करेंगे, तो इसके लिए भी हम कुछ उदाहरण लेते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कि मेथेन यानी कि C H four O two oxygen से क्रिया करके बनाता है C O two plus H two O. तो मेथेन और ऑक्सीजन की क्रिया से कार्बन डाइऑक्साइड और जल बना। अभिकारक की तरफ कार्बन परमाणु की संख्या एक, हाइड्रोजन परमाणु की संख्या चार और ऑक्सीजन परमाणु की संख्या दो है। दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि कार्बन परमाणु की संख्या एक, ऑक्सीजन की संख्या दो है और अगर जल के लिए भी लेंगे तो जल के ऑक्सीजन की संख्या यहाँ पर, अ, तीन, जल के साथ यदि लेंगे तो कुल ऑक्सीजन परमाणु उत्पाद की तरफ तीन हो गई और हाइड्रोजन परमाणु की संख्या दो है। तो जब इसे बैलेंस करते हैं तो चूंकि सी एच फोर यानी हाइड्रोजन यहाँ पर चार है तो दूसरी तरफ हम जल के अणु के सामने दो से गुणा करते हैं। तो जैसे ही जल के अणु के सामने दो से गुणा करते हैं तो हाइड्रोजन परमाणु की संख्या हो गई चार और ऑक्सीजन परमाणु की संख्या भी अगर हम, अ, कार्बन डाइऑक्साइड और जल के दोनों के ऑक्सीजन परमाणुओं को गिनेंगे तो दो और दो चार हो गए। तो इस तरह से जब संतुलित समीकरण लिखा जाएगा तो सी एच फोर प्लस अभी ओ टू लिखे, फिर C O two plus two H two O. इतना करने के बाद जब हम वापस अभिकारक की तरफ देखते हैं तो यहाँ पर दो ही ऑक्सीजन परमाणु दिखाई दे रहे हैं, जबकि उत्पाद की तरफ ऑक्सीजन परमाणुओं की संख्या चार हो गई। कार्बन डाइऑक्साइड में से ऑक्सीजन के दो परमाणु और जल में हमने दो से गुणा किया तो वहाँ भी ऑक्सीजन परमाणु दो हो गए। तो उत्पाद की तरफ जो ऑक्सीजन परमाणुओं की कुल संख्या है वो चार हो गई। अब दोनों तरफ ऑक्सीजन परमाणु की संख्या को बराबर करने के लिए ऑक्सीजन के सामने हम दो से गुणा करते हैं। तो जैसे ही ऑक्सीजन के सामने दो से गुणा करते हैं तो अब ऑक्सीजन परमाणुओं की संख्या अभिकारक की तरफ हो गई चार। तो जब इस संतुलित समीकरण को हम लिखेंगे तो इस प्रकार से लिखा जाएगा C H four plus two O two is equal to C O two plus two H two O. जब इतना लिखते हैं तभी यह संतुलित कहलाएगा, क्योंकि सी एच फोर मतलब कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, और दूसरी तरफ भी हम देख रहे हैं कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, इसकी संख्या जो है इस समीकरण में संतुलित होनी चाहिए। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि कार्बन एक है, दूसरी तरफ भी कार्बन एक, हाइड्रोजन की संख्या इधर चार है, दूसरी तरफ भी हम देख रहे हैं दो गुणा दो यानी कि चार हो गया।
ऑक्सीजन परमाणु की संख्या अभिकारकों की तरफ चार और उत्पाद की तरफ भी दो और दो से गुणा कर दिए तो चार। तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि एक रासायनिक समीकरण संतुलित रूप में हमें दिखाई दे रहा है। एक और उदाहरण हम सूत्र के रूप में इस रासायनिक समीकरण को दिया हुआ है, जिसमें हम देख रहे हैं कि Fe plus O two से बनता है Fe3O4। एक अलग ही उत्पाद हमें यहाँ पे दिखाई दे रहा है Fe3O4। तो जब कभी भी हम Fe अभिकारक की तरफ लिखा हुआ है और उत्पाद की तरफ Fe के परमाणुओं की संख्या तीन दिखाई दे रही है, तो हम सामने लिख देंगे, Fe के सामने लिखेंगे तीन। तो थ्री Fe plus oxygen को तो O2 के रूप में ही लिखा हुआ है। चूँकि इधर हम देख रहे हैं उत्पाद की तरफ जो यौगिक बना है, आयरन का ऑक्साइड बना है, वह Fe3O4 के रूप में है। तो इधर ऑक्सीजन परमाणु की संख्या चूँकि चार है, तो हम उत्पाद की तरफ ऑक्सीजन परमाणुओं की संख्या को चार करने के लिए इस ऑक्सीजन अणु के सामने हम दो लगा देते हैं, तो दो गुणा दो यानी कि चार। तो आयरन के सामने हमने तीन लिखा और ऑक्सीजन O2 के सामने हमने दो लिखा। तो अभिकारक की तरफ जो आयरन है, Fe है, उसके परमाणुओं की संख्या हो गई तीन और अभिकारक की तरफ ऑक्सीजन परमाणुओं की कुल संख्या हो गई चार। अब ये दोनों जब आपस में क्रिया करते हैं तो निश्चित रूप से उत्पाद की तरफ जो आयरन ऑक्साइड बना है Fe3O4, यह संतुलित हो गया, क्योंकि उधर हम देख रहे हैं कि आयरन यानी Fe के परमाणुओं की संख्या तीन है और ऑक्सीजन के परमाणुओं की संख्या चार है। तो इस तरह से यह एक संतुलित समीकरण हो गया। एक अन्य रासायनिक समीकरण को भी हम संतुलित करेंगे, जिसे सूत्र के रूप में लिखा गया है KClO3 से बनता है KCl plus O2। तो यहाँ भी हम देख रहे हैं कि अभिकारक की तरफ पोटेशियम एक है, क्लोरीन एक है, लेकिन ऑक्सीजन तीन है। दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि उत्पाद में भी पोटेशियम एक, क्लोरीन एक और ऑक्सीजन जो है वो दो है। चूँकि अभिकारक की तरफ ऑक्सीजन के परमाणुओं की संख्या तीन है और उत्पाद की तरफ ऑक्सीजन परमाणुओं की संख्या दो है, तो दो और तीन को बराबर करने के लिए तीन वाली साइड में हम दो से गुणा करेंगे और दो वाली तरफ हम तीन से गुणा कर देंगे। तो ऐसे में सबसे पहले ऑक्सीजन संतुलित हो जाएगा, क्योंकि जब हम उत्पाद की तरफ KClO3 के सामने दो लिख देंगे तो ऑक्सीजन के परमाणुओं की संख्या अब हो गई तीन गुणा दो छः। दूसरी तरफ जब हम ऑक्सीजन को संतुलित करने के लिए उत्पाद की तरफ हम तीन से गुणा कर देंगे, यानी O2 में तीन से गुणा कर देंगे, तो तीन गुणा दो बराबर हो गया छः। तो अब जब ऑक्सीजन अभिकारक की तरफ और ऑक्सीजन उत्पाद की तरफ ये दोनों संतुलित हो गए, तो अब हम देख रहे हैं कि पोटेशियम और क्लोरीन की मात्रा में भी कैसे परिवर्तन आया। तो जब दो से गुणा इधर किए KClO3 में, तो पोटेशियम की संख्या पहले एक थी, अब दो गुणा करने के बाद दो हो गई। क्लोरीन में भी पहले परमाणुओं की संख्या एक थी, दो से गुणा करने पर यह भी दो हो गया। दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि KCl में एक एक ही है, तो KCl के सामने दो से गुणा कर देंगे। तो अब दूसरी तरफ यानी उत्पाद की तरफ पोटेशियम की संख्या यानी पोटेशियम परमाणु की संख्या दो हो गई और क्लोरीन के परमाणुओं की संख्या भी दो हो गई। तो जब इस समीकरण को संतुलित रूप में लिखा जाएगा तो ये पूरे रासायनिक समीकरण को इस तरीके से लिखेंगे संतुलित रूप में, two K C L O three is equal to two K C L plus three O two. तो इस तरह से यह सब पूरा समीकरण संतुलित होता है, जिसमें पोटेशियम, क्लोरीन और ऑक्सीजन की, अ, परमाणुओं की संख्या अभिकारकों की तरफ और पोटेशियम, क्लोरीन और ऑक्सीजन के परमाणुओं की संख्या उत्पाद की तरफ दोनों ही बराबर रूप में दिखाई दे रहे हैं। रासायनिक समीकरण के संतुलन के बाद अब हम रासायनिक अभिक्रियाओं के प्रकार की ओर चलेंगे कि वास्तव में जो रासायनिक अभिक्रियाएं होती हैं उन्हें हम कितने प्रकारों में बांट सकते हैं। रासायनिक अभिक्रियाओं में नया परिवर्तन देखने को मिलता है, अभिकारक आपस में क्रिया करके उत्पाद बनाते हैं। तो इस दौरान क्या-क्या परिवर्तन होता है और किस तरीके से परिवर्तन होता है, प्रत्येक रासायनिक अभिक्रिया को अलग-अलग प्रकारों में बांटा गया है। पूरे रासायनिक अभिक्रिया में हम ये देखते हैं कि परमाणु ना तो बनता है और ना ही नष्ट होता है। तो रासायनिक अभिक्रियाओं में परिवर्तन तो होता है, जिसमें हम देख रहे हैं कि जो क्रियाकारक है या जो अभिकारक है वो आपस में क्रिया करके नया पदार्थ यानी कि उत्पाद बनाता है। इस दौरान हम देख रहे हैं कि इसके जो गुण हैं वो अभिकारक से बिल्कुल अलग हो जाते हैं। तो वास्तव में क्या होता है रासायनिक अभिक्रिया में, तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जितनी भी रासायनिक अभिक्रियाएं होती हैं तो अभिकारकों के जितने भी परमाणु हैं उनके, अ, आपसी जो भी बंध है वो टूटते हैं और जुड़ते हैं। तो टूटने और जुड़ने के क्रम में ही नए पदार्थों का निर्माण होता है। यानी अभिकारकों के, अ, जितने भी परमाणु हैं वहाँ पर जो भी बंध है उनके मध्य उन बंधों का टूटना और इनके टूटने की वजह से ही दूसरी ओर हम देख रहे हैं उत्पाद के नए अणु का बनना, तो उस नए अणु के बनते समय कुछ नए प्रकार के बंध का निर्माण होता है। तो निश्चित रूप से इस पूरे रासायनिक अभिक्रिया के दौरान नए बंध बनते हैं और पुराने बंध जो है वो टूटते हैं, यानी अभिकारकों के बंध जो है वो टूटेंगे और उत्पाद बनते समय बंध का निर्माण होता है।
इन रासायनिक अभिक्रियाओं को अलग-अलग प्रकारों में बांटा गया है। इसी प्रकार में सबसे पहला जो प्रकार हम पढ़ेंगे संयोजन अभिक्रिया, जिसे हम कॉम्बिनेशन रिएक्शन भी कहते हैं। संयोजन अभिक्रिया को समझने के लिए भी हम एक छोटा सा क्रियाकलाप करके देखेंगे। इस क्रियाकलाप में हम सबसे पहले ये देखते हैं कि कौन-कौन से पदार्थों को लिया गया है, जैसे बिना बुझा हुआ चूना यानी जिसे कैल्शियम ऑक्साइड भी कहते हैं, इसके छोटे-छोटे टुकड़े ले लिए गए और इसमें जल मिलाते हैं और जल मिलाने के बाद हम देखते हैं कि क्या इसमें कैल्शियम ऑक्साइड और जल लिया गया तो क्या परिवर्तन देखने को मिलता है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जैसे ही कैल्शियम ऑक्साइड में जल डाला गया तो कुछ न कुछ ऊष्मा परिवर्तन हो रहा है और बाहर से जब हम इसको पकड़ते हैं तो यहाँ कुछ गर्म हमें महसूस होता है। तो यहाँ कुछ न कुछ ऊष्मा जरूर उत्पन्न होती है। इस अभिक्रिया के दौरान जो ताप में परिवर्तन है वो हमें दिखाई देता है। तो calcium oxide plus H two O is equal to C A O H whole twice, calcium hydroxide बना, यानी कि चूने का पानी बना। तो इस अभिक्रिया में हम देख रहे हैं कि कैल्शियम ऑक्साइड और जल आपस में क्रिया करके कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनाते हैं। तो नया कुछ बना, यानी कि C A O plus H two O के संयोजन से, इनके जुड़ने से C A O H whole twice यानी कि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बना, तो नए पदार्थ का निर्माण हुआ। तो ऐसी अभिक्रिया जिसमें दो या दो से अधिक जो अभिकारक है वे आपस में मिलते हैं, उनके आपस में मिलकर क्रिया करने से नए पदार्थों का निर्माण होता है, यानी जो नया पदार्थ बना उसे हम उत्पाद कहते हैं, उत्पाद का निर्माण होता है, तो इसे संयोजन अभिक्रिया कहते हैं। तो संयोजन अभिक्रिया में हम देख रहे हैं कि दो या दो से अधिक अभिकारक आपस में मिलकर, आपस में जुड़कर उत्पाद का निर्माण करते हैं, इसे हम संयोजन अभिक्रिया कहते हैं। संयोजन अभिक्रिया को हम कुछ और उदाहरणों से समझेंगे। जैसे कोयले का दहन होता है, तो जब कोयले का दहन होता है तो कार्बन और ऑक्सीजन क्रिया करके कार्बन डाइऑक्साइड बनता है। इसी तरह से जल जो बनता है, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के आपस में क्रिया करने से जल का निर्माण होता है। तो इसे भी जब हम समीकरण के रूप में लिखेंगे इन इन अभिक्रियाओं को, यानी कोयले के दहन को हम समीकरण के रूप में लिखेंगे तो कार्बन प्लस ऑक्सीजन यानी O2 के रूप में लिखा गया, तो इससे बनता है CO2। ऐसे ही हाइड्रोजन और ऑक्सीजन क्रिया करते हैं तो जल बना, तो H2 plus O2 is equal to H2O बना, तो H2O के दो अणु यहाँ पर बनते हैं, तो H2 plus O2 is equal to H2O, तो इसे भी संतुलित करेंगे तो H2 जो अभिकारक की तरफ है उसके सामने हम दो लिखेंगे, तो 2H2 plus O2 is equal to 2H2O बनता है। तो यहाँ भी हम देख रहे हैं कि हाइड्रोजन और ऑक्सीजन आपस में क्रिया करते हैं, इनके जुड़ने से नया जो पदार्थ बना है वो बना H2O, इसलिए यह एक संयोजन अभिक्रिया है। इस संयोजन अभिक्रिया के कुछ और उदाहरण भी हम देखेंगे, जैसे मैग्नीशियम और ऑक्सीजन आपस में क्रिया करते हैं, मैग्नीशियम ऑक्साइड बना, जैसा कि हमने मैग्नीशियम रिबन के जलने को भी क्रियाकलाप के माध्यम से समझा था, तो magnesium plus O two is equal to M G O बना। संतुलित रूप में लिखेंगे तो two M G plus O two is equal to two M G O बनता है। तो इस तरह से जो रासायनिक समीकरण हमने देखा, इसको देखते ही बिल्कुल स्पष्ट हो जा रहा है कि दो या दो से अधिक पदार्थ आपस में संयोजन करते हैं और नए पदार्थ का निर्माण करते हैं। इस अभिक्रिया को हम संयोजन अभिक्रिया या कॉम्बिनेशन रिएक्शन के वर्ग में रखते हैं। इसके बाद हम वियोजन अभिक्रिया, जिसे हम डिसोसिएशन रिएक्शन भी कहते हैं, इस में हम देखते हैं कि एक अभिकारक जो है वो बड़ा अभिकारक जो है या अभिकारक का एक बड़ा अणु जो है वो छोटे-छोटे अन्य यौगिकों में विभक्त होता है, यानी टूटता है। तो इसका एक उदाहरण हम लेंगे, क्रियाकलाप के माध्यम से इसे समझेंगे कि कैसे सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट को क्वथन नली में लेकर जब गर्म किया जाता है, और या इसे हम खाने का सोडा भी कहते हैं सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट को, इसे जब हम क्वथन नली में लेते हैं और इसे गर्म करते हैं तो गर्म करने पर कौन सी गैस निकलती है और इस गैस के निकलने से जलती हुई माचिस की तीली को जब इस क्वथन नली के सामने ले, ले जाया जाता है तो वह तीली बुझती क्यों है, तो इसका कारण भी हम समझेंगे कि कैसे यह बुझती है और इसे हम एक समीकरण के रूप में लिखेंगे। तो जब कभी भी सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट यानी कि NaHCO3 जब टूटता है तो यहाँ पर बनेगा सबसे पहले Na2CO3 plus CO2 plus H2O। तो इसके बनने में हम देख रहे हैं कि सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट टूटता है और सोडियम कार्बोनेट बनता है, साथ ही जल बना और कार्बन डाइऑक्साइड बना। तो चूँकि कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ पर गैस के रूप में निकलता है तो जो जलती हुई माचिस की तीली है वह बुझ जाती है। तो कार्बन डाइऑक्साइड की वजह से ऐसा हुआ। तो हमने देखा कि सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट का जो एक बड़ा अणु है वह टूटकर अन्य कई अणु बना रहा है, जैसे सोडियम कार्बोनेट, कार्बन डाइऑक्साइड और जल, यानी तीन अलग-अलग प्रकार के अणु का निर्माण हुआ। और जब हम इसके संतुलित समीकरण को लिखेंगे तो यह इस तरह से लिखा जाएगा, two N A H C O three is equal to N A two C O three plus C O two plus H two O. तो इस तरह से यह समीकरण संतुलित होता है। तो यहाँ पर हमने इस अभिक्रिया में ये देखा कि कैसे एकल अभिकारक यानी एक अभिकारक है सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, यह एकल अभिकारक टूटता है और टूटकर दो या दो से अधिक उत्पाद यानी कि सोडियम कार्बोनेट, जल और कार्बन डाइऑक्साइड का निर्माण हुआ। तो दो या दो से अधिक उत्पादों में ये बदल जाता है। तो ये एक वियोजन अभिक्रिया का उदाहरण है।
इस वियोजन अभिक्रिया में हम देख रहे हैं कि, अ, वियोजन अभिक्रिया जो है यह ऊष्मा के माध्यम से संपन्न हुई, यानी यहाँ पर जो अपघटन हुआ सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट का, ये ऊष्मा की उपस्थिति में अपघटित हुआ, तो ऊष्मीय वियोजन कहा जाएगा इसे, थर्मल डिसोसिएशन कहा जाएगा। तो थर्मल डिसोसिएशन में हम देख रहे हैं कि ऊष्मा की उपस्थिति में सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट जो है वह सोडियम कार्बोनेट, जल और कार्बन डाइऑक्साइड में परिवर्तित होता है। अब हम वियोजन अभिक्रिया के कुछ और उदाहरण को भी समझेंगे। जैसे जल का विघटन होता है, विद्युत धारा प्रवाहित करने पर जल का जो अणु है वह विघटित होता है और जल बनाने वाले जो दो, अ, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन अणु हैं उसमें यह परिवर्तित होता है। तो जब हम जल के अणु को देखते हैं तो two H two O is equal to, जब विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है तो जल का अणु जो है वो विघटित होकर हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में परिवर्तित होता है। इसे समीकरण के रूप में जब व्यक्त किया जाता है तो two H two O is equal to two H two plus O two. तो यहाँ भी हम देख रहे हैं कि जल के दो अणु के विघटित होने से हाइड्रोजन का दो अणु बना, यानी छोटा अणु बना, और ऑक्सीजन का एक अणु बनता है। तो इस तरह से यह एक, अ, वियोजन अभिक्रिया है, लेकिन इसे हम वियोजन विद्युत अपघटन भी कहेंगे, क्योंकि यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जो वियोजन है वो वास्तव में विद्युत धारा प्रवाहित करने पर ही हुआ, यानी जल के अणु का विघटन विद्युत धारा प्रवाहित करने पर ही संपन्न हुआ। जल के अणु के विघटन से हाइड्रोजन और ऑक्सीजन गैस बनी। तो इस अभिक्रिया को कहते हैं वियोजन विद्युत अपघटन अभिक्रिया। मतलब वियोजन जो है वो विद्युत धारा प्रवाहित करने पर ही हुआ, इसलिए वियोजन विद्युत अपघटन अभिक्रिया कहलाती है ये। इसके बाद हम, आ, देखेंगे कि कैसे चूने का पत्थर है वह 1000 डिग्री सेंटीग्रेड पर गर्म करने पर किन पदार्थों में परिवर्तित होता है। तो यह भी एक, अ, वियोजन अभिक्रिया का उदाहरण है। Calcium carbonate C A C O three is equal to C A O plus C O two. तो 1000 डिग्री सेंटीग्रेड पर यह अपघटित हो रहा है। तो पहले अपघटित होकर बना calcium oxide plus carbon dioxide. तो कैल्शियम ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड जो बना, यहाँ पर हम देख रहे हैं कि, अ, कैल्शियम कार्बोनेट का एक अणु है जो विघटित हुआ और कैल्शियम ऑक्साइड बना और कार्बन डाइऑक्साइड, यानी कि यहाँ पर हम देख रहे हैं कि एक बड़ा अणु जो है वह अपघटित हो रहा है और कैल्शियम ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड के दो छोटे अणुओं में यह परिवर्तित हो रहा है।
तो इस तरह से, अ, कैल्शियम कार्बोनेट से कैल्शियम ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड का बनना। यहाँ पर भी हम देख रहे हैं कि जो कैल्शियम कार्बोनेट का विघटन हुआ है, इस अभिक्रिया का उपयोग प्रायः सीमेंट उद्योग में किया जाता है, क्योंकि सीमेंट उद्योग में जो चूने का पत्थर है वह भी कच्चे माल के रूप में उपयोग में लाया जाता है, क्योंकि उस उद्योग में भी कार्बन डाइऑक्साइड गैस की आवश्यकता होती है। और यहाँ पर भी हम देख रहे हैं कि जैसे ही कैल्शियम कार्बोनेट को बहुत अधिक तापमान पर गर्म किया जाता है तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है और साथ ही कैल्शियम ऑक्साइड भी बनता है। तो एक बड़ा अणु छोटे-छोटे दो अणुओं में परिवर्तित होता है, इसे हम वियोजन अभिक्रिया कहते हैं। यहाँ भी हम देखते हैं कि चूंकि यह अभिक्रिया ऊष्मा की उपस्थिति में होती है तो इसे भी हम ऊष्मीय वियोजन कहेंगे या थर्मल डिसोसिएशन कहेंगे।